Hello friends, welcome to my education point. Friends, आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ की Physical Education का Chapter 4 और ये Chapter 4 का PART - 2 है। अगर अभी तक आपने PART - 1 नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दी गई है उससे आप जा सकते हैं PART - 1 तक और आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक हमने पढ़ा था अक्षमता की प्रकृति, अब हम पढ़ेंगे विकार। फ्रेंड्स, जो विकार है देखिए वो क्या होता है। कोई भी रुकावट अथवा विघटन जिसके द्वारा व्यक्ति को अपनी दैनिक क्रियाओं को करने में कठिनाई आती है। फ्रेंड्स, कोई भी रुकावट, अगर कोई भी रुकावट हो रही है या फिर कोई भी विघटन है जिसकी वजह से कोई एक व्यक्ति अपना दैनिक कार्य नहीं कर पा रहा है, वो क्या होता है, विकार कहलाता है। अथवा दैनिक क्रियाओं को नहीं कर पाता है, विकार कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, किसी भी वजह से, किसी भी रुकावट की वजह से या किसी भी वजह से अगर कोई व्यक्ति अपने दैनिक क्रियाओं को, दैनिक क्रिया कौन सी होती है, जब हम जब अपने पूरे दिन में जो क्रियाएं करते हैं उन्हें दैनिक क्रिया कहते हैं। पूरे दिन में जो काम करते हैं उन्हें दैनिक क्रियाएं कहते हैं। अगर हम वो नहीं कर पाते किसी भी कारणवश तो वो क्या है, विकार कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसके पार्ट देखेंगे, विकार के प्रकार देखेंगे। फ्रेंड्स, हमारे सामने है अब विकार के प्रकार। फ्रेंड्स, जो विकार के प्रकार है वो है पांच तरीके के, ADHD, SPD, ASD, OCD और ODD। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम एक एक करके इन सारे विकारों के बारे में पढ़ेंगे। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम होता है उसमें जो ये वाला जो टॉपिक है वो सबसे ज्यादा पूछा जाता है। 5 नंबर का एक क्वेश्चन तो आता ही है फ्रेंड्स इसमें से, या तो वो आप ADHD का पूछ लेंगे या फिर SPD या फिर ASD या फिर OCD या फिर ODD। तो इसके लिए जो ये चैप्टर है वो आपके लिए क्या हुआ, इंपॉर्टेंट हुआ। अब हम एक एक करके इन सब के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं ADHD। फ्रेंड्स, आपको मैं बता दूं कि जो विकार के प्रकार हमारा जो एग्जाम बोर्ड का एग्जाम होता है फ्रेंड्स, उसमें बहुत बार पूछा जाते हैं विकार के प्रकार, जैसे कि ADHD के बारे में पूछ लेंगे, या तो उसके लक्षण पूछ लेंगे, या फिर वो किस कारणों से होता है ये पूछ लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये क्वेश्चन आपका रिपीट होता है। अब देखिए ADHD के लक्षण। फ्रेंड्स, जो ADHD है, मैं आपको बता दूं सबसे पहले ADHD होता क्या है। जब हम ADHD के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए ADHD होता क्या है। ADHD फ्रेंड्स ऐसा विकार है जिसकी वजह से जो पीड़ित व्यक्ति है वह अपना ध्यान एक तरफ केंद्रित नहीं कर पाता है। तो क्या इसमें बात नजर में आई हमारे हमारे बात ये नजर में आई है कि जो व्यक्ति, जो पीड़ित व्यक्ति है वो अपना ध्यान एक तरफ केंद्रित नहीं कर पाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए सबसे पहले इसके लक्षणों में है एकाग्रता में कमी। फ्रेंड्स, एकाग्रता में कमी का मतलब होता है कि अपना ध्यान एक तरफ केंद्रित न कर पाना।
जो पीड़ित व्यक्ति होता है, हमने इसकी डेफिनेशन में भी देखा है कि जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है वो अपना ध्यान एक तरफ केंद्रित नहीं कर पाता है। तो इसका सबसे पहले लक्षण यही हो गया कि अपना ध्यान एक जगह पर केंद्रित न कर पाना। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसमें कमी है कि अपना ध्यान किसी एक वस्तु, जगह या कहीं पर भी नहीं लगा पाना। अब देखिए दूसरा है गलतियां। फ्रेंड्स, जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है उनके अंदर उन अगर वो कुछ भी काम करते हैं तो उसमें सबसे ज्यादा उनकी गलतियां होने की संभावना होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर फ्रेंड्स वह अगर कोई भी काम करता है तो अगर वो कोई भी काम करता है तो उसमें कोई ना कोई गलती होने की संभावना अधिक बढ़ जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है एक जगह पर कम समय के लिए भी न बैठ पाना। जो व्यक्ति एडीएचडी जैसे विकार से पीड़ित होता है या फिर ए, जो व्यक्ति एडीएचडी से पीड़ित होता है वो किसी एक जगह पर नहीं बैठ सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, वो किसी एक जगह पर टिककर नहीं बैठ पाता है। वह कभी आप देखते होंगे, वैसे भी देखते होंगे कि कोई व्यक्ति बहुत हलचल वाला होता है। ऐसे इसी प्रकार से जो एडीएचडी वाला जो व्यक्ति होता है वो एक जगह पे बैठ नहीं पाता है। कभी वो जिस स्थान पर वो बैठता है उस स्थान पर वो नहीं टिक पाता है, वो अपना स्थान बदलता रहता है। अब देखिए बिना सोचे समझे कार्य करना। फ्रेंड्स, जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति होते हैं वो बिना सोचे समझे कार्य करते हैं। वह कोई भी काम करने से पहले, कोई भी कार्य करने से पहले अपने जो दिमाग है उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते, अपनी बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करते हैं, अपनी जो बुद्धि का इस्तेमाल वह सोचने समझने में नहीं करते हैं। बिना सोच विचार के कोई भी काम एकदम से कर देते हैं वो, चाहे वो सही हो या चाहे वो गलत हो। अगला है हमारे सामने अपनी भावनाओं को नियंत्रित न कर पाना। फ्रेंड्स, जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है वो अपनी भावनाओं को नियंत्रित नहीं कर पाता है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर किसी एडीएचडी वाले से पीड़ित व्यक्ति को अगर रोना आ रहा है तो वह अपने आंसू नहीं रोक सकता। ठीक है, अगर वो खुश है तो वह अपनी खुशी प्रकट कर देता है, अपनी भावनाओं को नियंत्रित नहीं कर पाता। या उसे किसी बात पर गुस्सा आ रहा है तो वो व्यक्ति अपने गुस्से पर नियंत्रण नहीं कर पाता। तो इसका मतलब क्या हुआ, अपनी भावनाओं पर नियंत्रित नहीं कर पाता, नियंत्रण। अगला देखिए आत्मकेंद्रित व्यवहार। फ्रेंड्स, जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है उनमें यह सामान्य बात देखी जाती है कि जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है उसमें क्या होता है, आत्मकेंद्रित व्यवहार की विशेषता है और या फिर लक्षण है। क्योंकि जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति है वह आत्मकेंद्रित व्यवहार का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इसका मतलब होता है केवल अपने बारे में सोचना। तो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति जो है वो केवल अपने बारे में सोचता रहता है। इसका मतलब क्या है, वह हमेशा अपने बारे में सोचता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला देखिए, दिन में स्वप्न देखना। इसका मतलब है कि दिन में, कहते हैं ना, खुली आंखों से सपने मत देखो, ये आपने मुहावरा कई बार सुन रखा होगा। तो यही बात यहाँ पर आ रही है कि जो एडीएचडी से पीड़ित व्यक्ति होते हैं वह दिन में क्या करते हैं, स्वप्न देखते हैं, सपने देखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये यहाँ पर सेवन पॉइंट्स है। जब आपको क्वेश्चन में, पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो ये तीन मार्क्स में पूछा जाता है या फिर फाइव मार्क्स में। ठीक है फ्रेंड्स, अगर तीन में पूछा जाए तो आपको तीन पॉइंट लिखने हैं, पांच में पूछा जाए तो पांच लिखने हैं। अगर आप छह लिख देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई परेशानी नहीं है आपका। अगर कोई एक पॉइंट गलत होगा तो उसके जगह अगर आपने दूसरा पॉइंट सही लिख रखा होगा तो उसके मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो कोशिश कीजिए आपको ज्यादा से ज्यादा पॉइंट याद हो। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि आपको क्या करना है, आंसर पॉइंट्स में देना है, जब भी आपको जो मार्क्स है वो बहुत अच्छे मिल पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए, अभी हमने लक्षणों के बारे में पढ़ा था, अब हम पढ़ेंगे एडीएचडी के कारण। ठीक है फ्रेंड्स, इसके एडीएचडी क्यों होता है ये इसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसके पीछे क्या कारण है ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मैंने आपको बताया था शुरू में ही कि जो ये टॉपिक है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए, सबसे पहले इसके कारणों में आता है अनुवांशिक कारण। जो फ्रेंड्स अनुवांशिक कारण है वह आपका क्या है, एक कॉमन पॉइंट हो सकता है किसी भी विकार में के कारणों में। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अनुवांशिक कारण। अनुवांशिक कारण का मतलब है जो व्यक्ति के, किसी बच्चे के माता पिता में से किसी को भी या दोनों को में से किसी को भी अगर एडीएचडी का विकार है तो उसके होने वाले बच्चे में यह विकार होने की संभावना बहुत हद तक बढ़ जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, उनके बच्चे में होने की यह विकार की संभावना क्या होती है, नाइन्टी परसेंट तक बढ़ जाती है। अब देखिए ये किस वजह से होती है। ये इस वजह से होती है कि जो माता पिता है उनके जो जीन्स के द्वारा जो जीन्स बच्चों में जाते हैं उनके उनकी वजह से यह अनुवांशिक कारण होने, अनुवांशिक कारण की वजह से एडीएचडी होने की संभावना बढ़ जाती है। अब देखिए दूसरा है मस्तिष्क की कार्य क्षमता तथा बनावट में कमी। फ्रेंड्स, अगर ये एडीएचडी उस व्यक्ति को भी हो सकता है जिसके मस्तिष्क में क्या है, उसकी कार्य क्षमता और उसकी बनावट में क्या है, कमी है। ठीक है फ्रेंड्स, कार्य क्षमता, अगर किसी व्यक्ति का जो मस्तिष्क है कार्य करने में सक्षम नहीं है जितना कि दूसरे व्यक्ति का होता है, एक नॉर्मल इंसान का होता है, उस हिसाब से एक सामान्य व्यक्ति का होता है, उस हिसाब से उस व्यक्ति का अगर कार्य करने में उसका जो मस्तिष्क है उसमें क्षमता की कमी है, या फिर उस मस्तिष्क जो व्यक्ति है या फिर उसके मस्तिष्क की बनावट में कोई कमी है जिसकी वजह से भी जो एडीएचडी का जो रोग है वह होने की उसके अंदर क्या होती है, संभावना बहुत हद तक होती है, उसी वजह से भी हो सकता है। अब देखिए तीसरा समय से पूर्व जन्म। अगर किसी बच्चे का समय से पूर्व जन्म हो जाता है, कहते हैं ना कि जैसे कि हमारे जो बच्चे का जो जन्म होने का समय क्या है, नौ महीने होते हैं। अगर किसी बच्चे का जन्म नौ महीने से पहले हो जाता है, छह महीने का, सात महीने का, तो उस बच्चे के अंदर एडीएचडी होने की संभावना अत्यधिक होती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए चौथा है इसका कारण कोई शरीर क्रियात्मक समस्या। अगर किसी व्यक्ति के शरीर में किसी प्रकार की समस्या है, इसका मतलब क्या है कि उसका जो शरीर है वह किसी कार्य करने में सक्षम नहीं है। ठीक है, अगर उसके पैर में कोई प्रॉब्लम है, कोई परेशानी है जिसकी वजह से वह अपना दैनिक कार्य नहीं कर पाता है, किसी भी समस्या की वजह से अगर कोई व्यक्ति अपना दैनिक कार्य नहीं कर पाता है तो उसके अंदर क्या है, एडीएचडी होने की संभावना अत्यधिक हो जाती है। अब देखिए जन्म के समय वजन में कमी। अगर किसी बच्चे का जन्म के समय, जिस समय वह जन्म लेता है उस समय उसका वजन सामान्य बच्चे के वजन से कम है, जितना वजन निर्धारित किया गया है किसी बच्चे का जन्म होने के समय, अगर उससे कम है तो उस बच्चे के अंदर एडीएचडी होने की संभावना होती है। अब देखिए मादक पदार्थों का सेवन। अगर कोई व्यक्ति अत्यधिक मात्रा में मादक पदार्थों का सेवन करता है, मादक पदार्थ कौन से होते हैं, जैसे कि धूम्रपान, सिगरेट का सेवन, तो उसकी वजह से क्या होता है, एडीएचडी होने की संभावना बहुत हद तक होती है, उस व्यक्ति को एडीएचडी हो सकता है। या फिर कहे दूसरा, इसका दूसरा भी देख सकते हैं, अगर जो गर्भवती महिला है वह अगर मादक पदार्थों का सेवन करती है तो उसके जो होने वाला जो बच्चा है उसके अंदर एडीएचडी होने की संभावना होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ जो एडीएचडी वाला जो ये टॉपिक है ये क्या होता है आपका कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अब हमारे सामने है एसपीडी के लक्षण, तो हम एसपीडी को जान लेते हैं होता क्या है। फ्रेंड्स जो एसपीडी होता है वह इस प्रकार का विकार होता है जो कि तांत्रिक तंत्र की कार्यक्षमता में आई कमी के कारण क्या होता है, तांत्रिक तंत्र में अगर किसी प्रकार की कोई भी कमी आ जाती है जिसकी वजह से इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त हुई सूचना को प्राप्त करने में या तो वह असमर्थ होता है या फिर इन सूचनाओं को प्राप्त करने में मुश्किल आती है। इसका अर्थ क्या हुआ फ्रेंड्स, इसका अर्थ यह हुआ अगर तांत्रिक तंत्र में अगर कोई भी कमी है, कोई भी कमी है जिसकी वजह से जो इंद्रियां हैं वह सूचना प्राप्त करने में असमर्थ हैं या फिर वह सूचना प्राप्त नहीं कर पाती है, इसी को क्या कहा जाता है, एसपीडी। ठीक है फ्रेंड्स, शारीरिक लक्षण। फ्रेंड्स जो लक्षण जो है एसपीडी के वो क्या किए गए हैं, तीन भागों में विभाजित किए गए हैं, शारीरिक लक्षण, मानसिक लक्षण और व्यवहारिक लक्षण। सबसे पहले हमारे सामने है शारीरिक लक्षण। शारीरिक हमारे शरीर, शारीरिक क्या होता है, शरीर, शरीर से जो रिलेटेड, शरीर से क्या होते हैं जो रिलेटेड लक्षण होते हैं वो यहाँ पर है शारीरिक लक्षण।
अगर किसी व्यक्ति के अंदर ये लक्षण नजर में आते हैं तो क्या है, उसको एसपीडी है, इसका मतलब यह है। देखिए खराब आसन, अगर किसी व्यक्ति का खराब आसन है, इसका मतलब क्या हुआ, खराब आसन का मतलब, खराब आसन का मतलब यह होता है दोस्तों कि अगर किसी व्यक्ति में हम, हम क्या करेंगे कि जो आगे जो चैप्टर आ रहे हैं उसमें आपका एक आसन का चैप्टर है, तो उससे आप समझ सकते हो और भी ज्यादा आसानी से। ठीक है फ्रेंड्स, तो आसन देखिए, खराब आसन का मतलब है अगर उसे बैठने में, उठने में या फिर उसके किसी पैर में कोई खराबी है, उसकी वजह से अगर वह अपना दैनिक कार्य नहीं कर पा रहा है तो उसे क्या कहा जाता है, उस व्यक्ति के अंदर यह लक्षण दिखाई देता है तो उसे एसपीडी है, इसकी यह संभावना है। ठीक है फ्रेंड्स, खराब आसन आप समझ सकते हैं, खराब आसन कि किसी के पैर क्या कहा जाता है कि किसके पैर मुड़े हुए होते हैं या फिर क्या कहते हैं किसी की जो रीढ़ की हड्डी है वह सीधी नहीं होती है, तो ये खराब आसन में आते हैं। अब देखिए खराब मांसपेशीय नियंत्रण। फ्रेंड्स, जो खराब मांसपेशीय नियंत्रण, जो मांसपेशियों पर जो नियंत्रण है उस व्यक्ति का, वो अगर खराब है, अगर मांसपेशियों पर वह अपना पूर्ण नियंत्रण नहीं रख पाता है तो क्या होता है, उसे एसपीडी, उस व्यक्ति को एसपीडी है, यह संभावना है। ठीक है फ्रेंड्स, यह लक्षण दिखाई देता है। धीमी मांसपेशीय वृद्धि। फ्रेंड्स, जो मांसपेशियों की जो वृद्धि हो रही है वह अगर धीमी हो रही है तो इसका मतलब क्या है, उस व्यक्ति के अंदर एसपीडी की समस्या है। अगर मांसपेशीय, मांसपेशीय में अगर वृद्धि दर उसकी कम है तो उसके अंदर एसपीडी के लक्षण है। अब देखिए नींद न आना, अगर किसी व्यक्ति को नींद नहीं आती है, अगर वो रातों रात सो नहीं पाता है अच्छी तरीके से, हम फ्रेंड्स मैं आपको बता सक, बता देती हूँ कि हम किसी एक लक्षण को लेकर ये नहीं कह सकते कि इस व्यक्ति के अंदर एसपीडी की समस्या है। इसमें से कम से कम चार पांच लक्षण उस व्यक्ति के अंदर दिखाई देने चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए नींद न आना, नींद न आना, अगर किसी व्यक्ति को रातों रात नींद नहीं आ रही है या फिर किसी भी वजह से उसमें नींद आने की, नींद न आने की समस्या है तो उस व्यक्ति के अंदर एसपीडी के लक्षण दिखाई दे रहा है। अब देखिए शरीर के किसी हिस्से में अत्यधिक कंपन, अगर उस व्यक्ति के शरीर के किसी हिस्से में अत्यधिक कंपन होती है, अत्यधिक मतलब बहुत अधिक मात्रा में कंपन होती है, उसका शरीर बहुत अधिक कांपता है, तो क्या है, उसके अंदर एसपीडी का लक्षण नजर आ रहा है। खराब तालमेल, अगर उसके शरीर में खराब तालमेल है, अगर वह तालमेल स्थापित नहीं कर पा रहा है तो उसके क्या है, एसपीडी का लक्षण है यह भी एक। ठीक है, अब देखिए मानसिक लक्षण, हमने शारीरिक लक्षण पढ़ लिए हैं, अब देखते हैं मानसिक लक्षण।
फ्रेंड्स, मानसिक लक्षण में सबसे पहले हमारे सामने समाज से अलग रहना। जो व्यक्ति जिसके अंदर कुछ शारीरिक लक्षण दिखाई दे रहे हैं या फिर एसपीडी के लक्षण दिखाई दे रहे हैं, उसमें मानसिक लक्षण के अंदर यह सबसे पहले आता है कि अगर वह व्यक्ति समाज से अलग रहना पसंद करता है, समाज में घुल मिलना नहीं पसंद करता, अगर वह समाज से दूर रहता है, समाज से डरता है, तो इसका मतलब क्या है, यह एक लक्षण है जिससे हम यह सोच सकते हैं कि उस व्यक्ति के अंदर क्या है, एसपीडी की समस्या है। फ्रेंड्स, इसमें अगला है अवसाद। अवसाद का मतलब होता है किसी प्रकार से जो व्यक्ति है वह चिंता में रहता है, डिप्रेशन का शिकार है। अगर वह अपनी समस्याओं के कारण किसी प्रकार से डिप्रेशन का शिकार है तो यह क्या कहलाता है, अवसाद कहलाता है। तो डिप्रेशन का जो शिकार है व्यक्ति, यह भी उसके अंदर मानसिक लक्षण के अंदर आता है। आक्रामकता का कारण होता है फ्रेंड्स, अगर जो व्यक्ति होता है वह लड़ाई झगड़े करता है किसी भी बात पर, छोटी छोटी बातों पर आक्रामक व्यवहार दिखाता है, लड़ाई झगड़े करने की कोशिश करता है, किसी को मारने की कोशिश करता है, तो यह भी मानसिक लक्षण के अंदर आता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला देखिए चिंता। चिंता का मतलब होता है फ्रेंड्स, अगर कोई व्यक्ति चिंता में रहता है, किसी प्रकार की चिंता में रहता है, हमेशा अपने जो दिमाग है उस पर जोर लगाए रखता है, चिंता में रहता है, उस चिंता की वजह से वह परेशान रहता है, तो अगर इसमें से चार पांच लक्षण उस व्यक्ति के अंदर नजर में आते हैं तो इसका मतलब क्या है, वह एसपीडी के विकार से क्या है, पीड़ित है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला है भीड़ से डर लगना। अगर उस व्यक्ति को भीड़ से डर लगता है, किसी प्रकार की भीड़ से डर लगता है, तो उस व्यक्ति के अंदर क्या है, ये मानसिक लक्षण नजर में आ रहे हैं एसपीडी के। अगर वह व्यक्ति किसी भीड़ से डर जाता है, सबसे पहले तो हमारे सामने ये आ ही गया था, समाज से अलग रहना पसंद करता है वह व्यक्ति, तो वह भीड़ से भी डरता है, यह भी एक लक्षण है। अब देखिए अचानक छूने से डरना। जो वो व्यक्ति है वह अचानक छूने से क्या हो जाता है, घबरा जाता है। अगर उस व्यक्ति को कोई एकदम से जाकर छू लेता है, अचानक छू लेता है, उसको टच कर लेता है, छूने का मतलब टच कर लेता है, छू लेता है, तो वह क्या है, एकदम से घबरा उठता है और चिल्लाने लगता है, अलग अलग तरीके से वो अपना जो डर है प्रकट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या है, मानसिक लक्षण है। अब देखिए व्यवहारिक लक्षण। व्यवहारिक लक्षण यानी कि व्यवहार में लाने वाले जो लक्षण है। देखिए आवाज के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होना। जो वह व्यक्ति है जो इसके अंदर ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं, अगर उस व्यक्ति के अंदर व्यवहारिक लक्षणों में यह दिखाई दे रहा है, देखिए आवाज के प्रति क्या है, वह अधिक मात्रा में संवेदनशील है। अगर उसे कोई तेज आवाज से पुकारता है या फिर कोई लाउड स्पीकर में कोई म्यूजिक चलाता है, बहुत तेज तेज आवाजों में कोई क्या करता है, गाने चलाता है, तो क्या होता है, वह व्यक्ति उस आवाज के प्रति अत्यधिक संवेदनशील व्यवहार प्रकट करता है अपना। ठीक है फ्रेंड्स, एकदम से वह घबरा जाता है, इन सारे आवाजों को तेज तेज जोर जोर की आवाजें सुनकर वह क्या कर जाता है, घबरा जाता है। अब अगला है इसमें व्यवहारिक लक्षण में सुगंध के प्रति अत्यधिक संवेदनशील।
जो वह व्यक्ति है अगर उसके अंदर सुगंध के प्रति, सुगंध का मतलब क्या, खुशबू, खुशबू के प्रति किसी भी प्रकार की खुशबू के प्रति क्या संवेदनशील अत्यधिक, अगर उसे किसी प्रकार की खुशबू से एलर्जी है तो वह उसके प्रति के अत्यधिक संवेदनशील है। किसी भी चीज की खुशबू से अगर उसे एलर्जी है तो वह उसको क्या व्यवहार में आ जाता है, उसे वह पसंद नहीं आती है, वह उसके शरीर पर भी नजर में आ जाती है। कभी कभार यह होता है फ्रेंड्स कि जो, अ, कोई व्यक्ति होता है जिसके अंदर सुगंध के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होता है। अगला है रचनात्मक खेलों में शामिल न होना। फ्रेंड्स, जो वह व्यक्ति होता है वह रचनात्मक खेलों में क्या होता है, शामिल नहीं होता है, वह उन खेलों से क्या होता है, दूर भागता है, वह उन खेलों में शामिल नहीं होना चाहता है। अब अगला है परेशान होने के बाद शांत करने में मुश्किल आना। जो वह व्यक्ति होता है जो एसपीडी के लक्षण जिसके अंदर नजर, नजर आते हैं, उस व्यक्ति में क्या होता है, वह एकदम से परेशान हो जाता है। जब वह परेशान हो जाता है तो उसे क्या है, शांत करने में क्या होती है, बहुत ज्यादा दिक्कत होती है। अगर उसे शांत करना भी चाहे तो वह शांत नहीं हो पाता है। वह अगर एक बार परेशान हो जाता है तो उसे संभाल नहीं पाते हम, ऐसा उसके अंदर दिखाई देता है व्यवहार के लक्षणों में। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इस प्रकार के कोई भी लक्षण दिखाई दे रहे हैं उसके अंदर तो उसका मतलब क्या है, वो एसपीडी से पीड़ित है। अब फ्रेंड्स हम एसपीडी के क्या करते हैं, कारण पढ़ते हैं। मैंने आपको बताया था जब हम एडीएचडी के कारण पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि जो अनुवांशिक कारण है वह क्या है, किसी में भी कॉमन है। अनुवांशिक का ही दूसरा नाम होता है वंशानुगत तत्व, वंशानुगत होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके सबसे पहले कारण क्या है, सबसे पहले वंशानुगत तत्व है। इसका मतलब है वही है, अगर किसी के माता पिता में से किसी को भी एसपीडी की समस्या है तो उसके होने वाले बच्चे में वह एसपीडी होने का विकार होने का बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, बहुत अधिक मात्रा में ऐसे लक्षण हो जाते हैं कि जो उसका जो अगर वह किसी बच्चे को जन्म देते हैं तो क्या होता है, एसपीडी होने की संभावना बहुत अधिक होती है। अगला है जन्म से कम वजन। अगर किसी बच्चे में जन्म के समय क्या है, वजन में कमी है, कम वजन है उस बच्चे में, तो क्या है, वह क्या है, एसपीडी के, एसपीडी का कारण भी बन सकता है एसपीडी होने का उसके अंदर। खराब वातावरण, अगर कोई भी व्यक्ति खराब वातावरण में रहता है, जहां पर खराब वातावरण का मतलब क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर खराब वातावरण का मतलब यही है कि अगर उसका जो पर्यावरण है वह स्वच्छ नहीं है, या फिर जो वातावरण हम वातावरण अगर उसके घर में किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े भी हो रहे हैं जिससे उसके मानसिक परेशानी हो रही है, उसे दिमाग पर वो असर पड़ रहा है, अगर वह उस बारे में ज्यादा सोचता है तो ये क्या है, उसके लिए खराब वातावरण भी साबित हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इस प्रकार की कोई भी समस्या है उसे तो एसपीडी होने के जो लक्षण है वो बहुत अधिक मात्रा में बढ़ जाते हैं।
अगला देखिए, असाधारण मस्तिष्क। अगर किसी व्यक्ति का जो मस्तिष्क है, वह असाधारण है। असाधारण का मतलब क्या है? जो उसका मस्तिष्क है, उसकी बनावट क्या है? बहुत अलग है। उसके मस्तिष्क में कोई ना कोई परेशानी है तो उस व्यक्ति के अंदर एसपीडी होने के यह एक कारण बन सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला देखिए, तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार। अगर हमने इसकी डेफिनेशन में फ्रेंड्स यही पढ़ा था कि जो तंत्रिका तंत्र की कमी के कारण ही उसके के, उस व्यक्ति के अंदर इंद्रियों के द्वारा जो सूचना पहुंचती है उसके पास अगर वह प्राप्त नहीं कर पाता है, यही पढ़ा था ना हमने, तो यहाँ पर यही इसका एक कारण बन सकता है। हमारी जो डेफिनेशन होती है उसमें से एक कारण हमारे सामने नजर आ जाता है। तो देखिए, तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार, अगर उस व्यक्ति के अंदर तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार है जिसकी वजह से वह उसकी जो इंद्रिया है वह सूचना नहीं प्राप्त कर सकती है। अब आप सोच रहे होंगे किस प्रकार की सूचना। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, देखिए हमारे सामने कोई, आपके सामने सोचिए गर्म पानी का क्या रखा गया, टब रखा गया है गर्म पानी का। अगर आप उस पर हाथ लगाते हैं तो अगर आप सोचिए वो उबलते पानी का टब है और आप उसके अंदर हाथ डालते हैं तो आपका रिएक्शन क्या होगा? आप क्या करेंगे, अपना हाथ ऐसे टच करते ही एकदम से पलटेंगे, आपके हाथ एकदम से वापस आएगा आपके तरफ। तो ये क्या है, आपकी जो इंद्रियों के द्वारा सूचना प्राप्त हुई है कि आपको इसके अंदर हाथ नहीं देना है, यही है। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ा भी होगा साइंस में, अपने विज्ञान में। ठीक है फ्रेंड्स, अगर इस प्रकार की समस्या है तो एसपीडी होने के लक्षण बहुत अधिक मात्रा में, यह एक कारण बन सकता है एसपीडी होने का। अब है भोजन के तत्वों से एलर्जी। अगर उस व्यक्ति को भोजन के तत्वों से एलर्जी है, इसका मतलब क्या है कि जो इस जो एसपीडी से पीड़ित व्यक्ति होते हैं उनके अंदर क्या होता है फ्रेंड्स, किसी एक भोजन से या कई प्रकार के भोजन से क्या होती है, उसे एलर्जी होती है। अगर वह उसको खाता है तो उसके शरीर पे कुछ ना कुछ निशान होने शुरू हो जाते हैं, या फिर उसे उल्टियां आती हैं, या फिर किसी प्रकार की समस्या हो सकती है उसे। ठीक है फ्रेंड्स, तो भोजन के तत्वों से एलर्जी होना भी एक कारण है एसपीडी का। अब है मादक पदार्थों का सेवन। जो मादक पदार्थ है, मादक पदार्थ मैंने आपको बताया था एडीएचडी का जब मैं पढ़ा रही थी कि जो धूम्रपान का सेवन करना, सिगरेट वगैरह या फिर तंबाकू वगैरह खाना और शराब पीना, ये सारे क्या मादक पदार्थ हैं। अगर इनका अत्यधिक मात्रा में कोई सेवन करता है, अंधाधुंध कोई सेवन करता है तो क्या होता है, एसपीडी का कारण ये बन सकते हैं। अगला है गर्दन के ऊपरी भाग तथा ब्रेन स्टेम संबंधी चोट। अब देखिए गर्दन के ऊपरी भाग, गर्दन के जो गर्दन होती है अगर उसके ऊपरी भाग में किसी प्रकार की चोट लगी है या फिर ब्रेन स्टेम हुआ है, ब्रेन मतलब कि जो माइंड है हमारा, दिमाग है, अगर उस पर भी किसी प्रकार की चोट लगी है तो क्या है, एसपीडी होने का कारण ये बन सकती है यह समस्या। ठीक है फ्रेंड्स, ये सारे इसके कारण है। ठीक है फ्रेंड्स।